हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो बेटा? अपन जो है एट्थ क्लास में Chapter 1 कर रहे थे साइंस में, ठीक है। Chapter 1 अपन ने स्टार्ट किया था, अ, अपनी दो क्लासें हो चुकी थी, ठीक है। आज अपन थर्ड क्लास स्टार्ट कर रहे हैं और, अ, इसमें जो है अपन Chapter 1 का अगला टॉपिक करेंगे, ठीक है। तो बच्चा इसमें अपन ने, अ, difference of manure and fertilizer अपन ने किया था, ठीक है। मतलब Manure and Fertilizer में डिफरेंस अपन ने कर लिया था। अब देखो कुछ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि Advantage of manure, manure के एडवांटेज क्या होते हैं, तो इसका एक क्वेश्चन बनता है। तो इसको देखिए, इसमें आपको चार पॉइंट लिखने हैं। फर्स्ट है manure increases the water holding capacity of soil, मतलब सॉइल जो है अगर उसमें अपन Manure ऐड करते हैं, Manure क्या होता है, ऑर्गेनिक, अ, मतलब, अ, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं, मतलब जो एनिमल्स और प्लांट वेस्ट होते हैं उनको डीकम्पोज करके क्या बनाया जाता है, Manure बनाया जाता है, ठीक है। अब Manure जो है उसके बेनिफिट, बेनिफिट्स क्या है, एडवांटेज क्या है, वो अपन देखेंगे, ठीक है। तो बेनिफिट्स क्या है देखो इसके, manure increases the water holding capacity of soil, मतलब क्या होता है कि जब अपन Manure ऐड करेंगे एक खेत में, ठीक है, फील्ड में या सॉइल में अपन जब Manure ऐड करते हैं तो ये क्या करता है कि Manure जो है, अ, वाटर को ज़्यादा कैप्चर करती है, ठीक है, मतलब उसको ज़्यादा स्टोर करके रख सकती हैं, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी इंक्रीज कर देती है किसकी, सॉइल की, ठीक है। फिर है it makes the soil porous due to which exchange of gases become easy. अब क्या होता है कि, अ, जो गैसेज एक्सचेंज होती है सॉइल में, सॉइल में से भी क्या होता है, गैसेज एक्सचेंज होती है एनवायरनमेंट में, ठीक है। तो वो इजी हो जाता है किसकी, किसकी वजह से, जब अपन Manure ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो Manure ऐड करने से जो सॉइल है वो पोरस हो जाती है, पोरस का मतलब उसमें, अ, छिद्र हो जाते हैं, ठीक है, छेद हो जाते हैं, होल हो जाते हैं, उनकी वजह से जो है एक्सचेंज ऑफ गैसेस बहुत ईजी हो जाता है, ठीक है। फिर है बच्चे it increases the number of friendly microbes. Microbes होते हैं, अ, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, जो छोटे-छोटे बेनिफिशियल, बेनिफिट, अ, बेनिफिशियल माइक्रोब्स होते हैं, मतलब जैसे कि कुछ जो हैं, अ, ऐसे माइक्रोब्स होते हैं जो बहुत, अ, सॉइल के लिए बहुत, अ, फ़ायदेमंद होते हैं, बेनिफिशियल होते हैं, तो वो फ्रेंडली माइक्रोब्स होते हैं। क्या होते हैं वो, फ्रेंडली माइक्रोब्स होते हैं। और इनकी जब अपन, अ, Manure ऐड कर देते हैं तो ये फ्रेंडली माइक्रोब्स क्या हो जाते हैं, इंक्रीज हो जाते हैं, जिससे ये इंक्रीज, जब ये ज़्यादा बढ़ जाएं, बढ़ जाएंगे तो क्या होगा, फर्टिलिटी, अ, इंक्रीज होगी, या फिर आप बोल सकते हैं कि ये, अ, बहुत ज़्यादा, अ, एक सॉइल के लिए बहुत ज़्यादा, अ, फ़ायदेमंद होते हैं, बेनिफिशियल होते हैं फ्रेंडली माइक्रोब्स, ठीक है। It improves the texture of soil. Texture मतलब हो गया कि जैसे, अ, सॉइल जो है वो बहुत ही अच्छा दिखने लग जाता है, इसकी वजह से टेक्सचर हो टेक्सचर बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है उसका, ठीक है। तो ये चारों पॉइंट आपको इसमें लिखने हैं कि एडवांटेज ऑफ Manure क्या होते हैं, तो ये चारों पॉइंट आपको लिखने हैं, ठीक है बच्चे। फिर है irrigation. Irrigation होता है the supply of water to crops at Regular intervals is called irrigation. ठीक है, irrigation क्या होता है कि जब अपन ने मतलब इतना अपन ने काम कर लिया, जैसे अपन ने फर्स्ट चैप्टर अपन पढ़ रहे हैं तो इसमें स्टेप बाय स्टेप अपन पढ़ रहे हैं कि फर्स्ट जो एग्रीकल्चर जो मेथड था उसमें अपन ने क्या किया था, सबसे पहली जो एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर जो प्रैक्टिस थी उसमें सबसे पहला था कि preparation of soil. Preparation of soil अपन ने कंप्लीट किया। फिर अपन ने किया कि सोइंग क्या होता है कि बीज वगैरह को जो है उस उसमें सॉइल में पुट पुट करना, ठीक है। फिर उसके बाद में जो है हमने किया था कि Manure और Fertilizer ऐड करते हैं अपन। फिर अब एक प्रोसेस आता है irrigation, ठीक है। फोर्थ जो इसकी एग्रीकल्चर प्रैक्टिस है वो क्या आ जाएगी, irrigation, ठीक है। Irrigation क्या होता है, the supply of water to crops at regular intervals is called irrigation, ठीक है। एक रेगुलर इंटरवल के बाद में जो अपन ने क्रॉप या जो बीज हैं उसको क्रॉप जो है उसको अपन रेगुलर इंटरवल के बाद में अगर पानी दें उसको बोलते हैं क्या, irrigation. Irrigation का मतलब ही होता है द सप्लाई ऑफ वाटर, या फिर अपन बोल सकते हैं the process of giving water to the crops, ठीक है। The process of giving water to the crops is called irrigation, ठीक है। या the supply of water to crops at regular intervals is called irrigation, ठीक है बच्चे। फिर है देखो sources of irrigation. Sources of irrigation मतलब पानी कहाँ से आ रहा है, ठीक है। अब irrigation के लिए पानी चाहिए तो ये हमें कहाँ कहाँ से मिलता है, ठीक है। अब irrigation के लिए पानी जो है हमें बिल्कुल आ, मतलब आ, आ, अपन बोलते हैं कि सॉल्टी वाटर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अपन ऐसा वाटर कहाँ से हमें मिलेगा, एक तो आ, हमें रिवर्स से मिल सकता है पानी, ठीक है, पॉन्ड हो गए, ठीक है। उसके अलावा wells, tubewells, ponds, lakes and rivers, तो ये जो हैं कुछ सोर्सेज हैं पानी irrigation के लिए, ठीक है। Irrigation के सोर्सेज हैं, पानी यहाँ से हमें अवेलेबल होता है फॉर द क्रॉप, ठीक है। फिर इसमें देखो अग, अगला पॉइंट जो है वो दे रखा है कि traditional method of irrigation and modern method of irrigation दे रखे हैं, ठीक है। तो ट्रेडिशनल मेथड्स में uh, दे रखा है कि जैसे कि पहले के लोग क्या यूज़ में लेते थे irrigation के लिए, जैसे वेल होता था उसमें पानी भरा होता था, अब उसको बाहर निकालने के लिए पंप वगैरह का यूज़ करते थे वो, ठीक है। चैन पंप हो गया, ढेकली हो गया, रहट हो गया, मोट हो गए, ये इनके क्या है, उनके ट्रेडिशनल मेथड्स थे, ठीक है। यानी मतलब irrigation के लिए पहले लोग जो है इन मेथड्स का यूज़ करते थे। जैसे बुक में जो है आपको यहाँ दे रखा है, इसमें देखिए इस तरीके से, ठीक है, मोट दे रखा है, चेन पंप दे रखा है, ढेकली दे रखा है, रहट दे रखा है, ठीक है। इनको आप लोग देखें एक बार इस तरीके से जो है कि पानी को क्या करते थे, जो पानी भरा होता था उसको ऊपर लाने के लिए इन मेथड्स का यूज़ करते थे, ठीक है। और फिर दे रखा है बच्चे क्या, modern methods of irrigation, modern sorry modern modern method जो irrigation के हैं उसमें टू हैं, दो दे रखे हैं, एक तो स्प्रिंकल मेथड और एक क्या था <coughs> एक तो है बच्चे इसमें क्या स्प्रिंकल सिस्टम और एक है ठीक है, एक तो है स्प्रिंक स्प्रिंकल सिस्टम और एक होता है ड्रिप सिस्टम। तो स्प्रिंकल सिस्टम क्या होता है, जो फव्वारा सिस्टम होता है, <clears throat> इसमें मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे कि modern method modern method of irrigation, modern method of irrigation. तो इसमें बच्चे फर्स्ट दे रखा है स्प्रिंकल और सेकंड है बच्चों ड्रिप सिस्टम। ठीक है, स्प्रिंकल सिस्टम क्या होता है कि ये जो है पानी को, जो क्रॉप होती है उस पर क्या होता है, पानी को ऊपर से गिराता है। ठीक है, जिसको अपन गांव में जब देखते हैं अपन तो स्प्रिंकल सिस्टम होता है, फव्वारा बोलते हैं ना अपन, तो वो फव्वारा सिस्टम होता है स्प्रिंकल सिस्टम। एक होता है बच्चों ड्रिप सिस्टम। ड्रिप सिस्टम का मतलब होता है छोटे छोटे पाइप्स होते हैं जिनको जो है जैसे बाग वगैरह होते हैं ना, जैसे मैंगो का एक गार्डन है पूरा, ठीक है, अब उसमें मैंगो के पेड़ हैं तो उनमें क्या किया जाता है कि पाइप्स बिछाए जाते हैं उनकी रूट्स में, जड़ों में जो है पाइप्स बिछाए जाते हैं और उस उस एरिया में जो है वहाँ पे उस जैसे एक पेड़ लगा हुआ है मैंगो का, तो उस मैंगो के पेड़ के मतलब जो जड़ें हैं, ठीक है, रूट्स हैं, वहाँ पे क्या किए जाते हैं, इनमें होल कर दिए जाते हैं, जिससे टिप टिप करके जो है पानी इसमें गिरता रहता है रूट्स में। तो ये आता है ड्रिप सिस्टम में। ठीक है, तो देखिए इसमें दे रखा है कि स्प्रिंकल सिस्टम क्या होता है, this system is more useful on the uneven land. ठीक है, मतलब स्प्रिंकल सिस्टम जो है अनइवन लैंड जो होती है, मतलब उबड़ खाबड़ ज़मीन जिसको बोलते हैं अपन, वहाँ पे ज़्यादा बेनिफिशियल है कौन सा, स्प्रिंकल सिस्टम। और जो एक फ्लैट जो ज़मीन होती है जहाँ पे बिल्कुल जहाँ पे जैसे बाग वगैरह होते हैं वहाँ पे ज़्यादा यूज़फुल होता है ड्रिप सिस्टम। ठीक है, जैसे मैंगो के गार्डन है या फिर जो है बहुत सारे पौधे लगे हुए हैं, बाग बोलते हैं अपन, ठीक है, तो वहाँ पे यूज़फुल होता है ड्रिप सिस्टम। कौन सा ड्रिप सिस्टम, ड्रिप सिस्टम वहाँ पे यूज़ में ज़्यादा यूज़फुल है। ठीक है, तो स्प्रिंकल सिस्टम में क्या होता है कि जो एक एक पाइप, एक बड़ी पाइप होती है, उसमें एक रेगुलर डिस्टेंस पे क्या होता है, फिक्स डिस्टेंस पे क्या होते हैं, नोजल्स लगे होते हैं। ठीक है, परपेंडिकुलर पाइप लगे होते हैं और पाइप के ऊपर नोजल लगे होते हैं जो रोटेट होते हैं। ठीक है, नोजल रोटेट होता है, उससे क्या होता है कि पानी चारों चारों तरफ जो है फैल पाता है। तो, तो एक डिस्टेंस, कुछ डिस्टेंस जो है वो कवर करता है पानी। तो ऐसे ही जैसे एक रो एक रो होती है, उस पर परपेंडिकुलर पाइप लगाए जाते हैं, ठीक है, और उस पर नोजल लगाए जाते हैं। फिर थोड़ी डिस्टेंस के बाद में एक और क्या लगाई जाएगी वहाँ पे, एक पाइप बिछाया जाएगा। ऐसा ही सिस्टम एक थोड़ी डिस्टेंस के बाद में और है। इस तरीके से जो है पूरे फील्ड को, पूरे खेत को क्या किया जाता है, कवर किया जाता है स्प्रिंकल सिस्टम में। और ड्रिप सिस्टम आपको पता ही है, ड्रिप सिस्टम बता दिया मैंने आपको। ड्रिप सिस्टम क्या होता है कि पाइप्स बिछाए जाते हैं, पेड़ों की जो रूट्स होती हैं, प्लांट्स की जो रूट्स होती है, वहाँ पे क्या बिछाए जाते हैं बच्चों, <clears throat> ड्रिप मतलब पाइप्स बिछाई जाती हैं। इससे जो है फिर irrigation किया जाता है, ठीक है। अब इनके आगे अपन जो है अगला टॉपिक अपन अगली क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको बेटा समझ में आया होगा, ठीक है। और इसको अच्छे से आप लोग एक बार और रीड करें, और तो मिलते हैं अगली क्लास में। Take care, bye bye.